हेलो स्टुडेंट्स, हाउ आर यू, देखो हमने लास्ट पार्ट में सीखा था वोवेल्स, आज हम सीखेंगे सब्जेक्ट गोल्डन ग्रामर का थर्ड लेशन, इस दे कंसोनन्स, हमें क्या सीखना है आज, कंसोनन्स, लेटर्स अ, E, I, O, and U are called वोवेल्स, देखो हमने वोवेल्स को लास्ट वीडियो में देखा था और सीखा भी था, All the other letters are consonants बागी के जो सब letters होते हैं उनको क्या कहते हैं? Consonants Consonants वो letters होते हैं जो A, E, I, O और U इस vowels को छोड़ कर होते हैं जो भी letters इस letters को छोड़ कर बागी रहते हैं उन सब को हम consonants कहते हैं Read aloud the consonants on the right देखो यहाँ पर इस box में देखें आपकी यहाँ पर कितने consonants दिये हैं जैसे की B, C, D, F, G, H, Z K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z देखो यह सब letter से वो vowels को छोड़ कर हैं तो हम इसको consonants कहेंगे तो let us see the exercise circle the consonants in the words given below आपको क्या करना है यहाँ पर जो भी words दिये है उन words में से consonants को circle करना है जैसे की first word is the key K, E, Y, Key देखो यहाँ पर हमने E को circle नहीं किया है because it is a vowel हमने circle किया है K को और Y को क्योंकि these two letters are consonants the other word is the pot P, O, T, pot यहाँ पर O vowel है तो हम O को circle नहीं करेंगे हम circle करेंगे P को और T को the third word is zip तो हम circle करेंगे Z को और P को because these two letters are consonants and I है, वो vowel है तो हम I को circle नहीं करेंगे SU and sun यहाँ पर U vowel है तो हम U को circle नहीं करेंगे हम circle करेंगे S को और N को then the other word is the jam J, M, jam यहाँ पर A vowel है तो हम A को circle नहीं करेंगे हम circle करेंगे J को और M को B, U, S, bus यहाँ पर हम circle करेंगे B को और S को यहाँ पर U को हम circle नहीं करेंगे because U is the vowel and B and S are the consonants C, O, W का U यहाँ पर हम circle करेंगे C को और W को देखो हम क्या कर रहे है हम A को छोड़क दिये जा रहे है A को भी छोड़के जा रहे है A, E, I, O और U A, E, I, O, U इस 5 letters को छोड़कर जो भी letters है हम उनको circle कर रहे है because these letters are the consonants M, A, T, Matt यहाँ पर हम circle करेंगे M को और T को A को नहीं करेंगे H, I, L, L, Hill हम H को circle करेंगे L को circle करेंगे यहाँ पर double L है तो हम इसको L को दोनों भी L है उनको circle करेंगे T, N, T, N यहाँ पर T को circle करेंगे और N को circle करेंगे Q, U, E, N देखो यहाँ पर consonants से जादा vowels है जैसे कि U और E यह three letters are the vowels so हम इसको circle नहीं करेंगे हम circle करेंगे सिर्फ Q को और N को V, A, S, E, W, S यहाँ पर हम V को S को और E को circle करेंगे D, O, O, R, door हम यहाँ पर D को और R को circle करेंगे O है यहाँ पर ही It is a vowel so हम O को circle नहीं करेंगे G, O, S, E यहाँ पर हम G को circle करेंगे S को circle करेंगे और E को circle करेंगे Double O को नहीं करेंगे F, O, X, Fox हम इसको हम इसमें से F को और X को circle करेंगे O को नहीं करेंगे G, A, T, E, gate gate में देखो there are two vowels जैसे कि A है और E है तो हम उस letter को छोड़कर G को और T को circle करेंगे देखो हमने इस lesson में हमने क्या किया है कि हम vowels के letters को छोड़कर जो भी letters से उनको हम circle करते जा रहे है because these are the consonants आपको मैं फिर से एक बार फिर बता देती हूँ कि A, E, I, O और U को छोड़कर जो भी letters होते है वो consonants होते है और हमें इस lesson में उस consonant को ही देखकर उनको circle करना है तो करेंगे ना आप and it is your homework तो start now and thank you